वाटरमेलिन आइसक्रीम जैंड एक गाउ में बुड़ा आदमी रहता था उसके चार बेटे थे वे सब मिलकर तर्बूस को अपने खेत में उगाते थे फिर उन्हें ट्रैक्टर में रखकर ले जाते थे उस गाउ में एक फलों का गोडाउन हुआ करता था उसके मालिक का नाम था परमेश उसका एक सेक्रीटरी भी हुआ करता था वो बुड़ा आदमी और उसके बेटे तर्बूस को गोडाउन में अनलोड करके सेक्रीटरी से पैसे लेते थे परमेश अच्छा इंसान था परमेश के बेटे का नाम था पियुश वो बहुत लाड़ प्यार से पाला हुआ बच्चा था परमेश को अपने बेटे से बहुत लगाव था वो जो भी पूछता था उसे वो लाकर देता था एक दिन पियुश डाडी डाडी मेरा जनम दिन आने वाला है ना उसके लिए मुझे क्या प्रेजेंट देने की सोच रहे हो मुझे इस बार बहुत अलग चीज चाहिए वरना मैं इस बार के कटिंग भी नहीं करूँगा बस यूं कहा मा ये क्या नख रहे तेरे अलग आइटम यानी क्या है रहे वो क्या है बताओगे तो मंगवा देंगे ना यूंबोली परमेश उसके बारे में तो तुम जानती ही हो ना उसे क्या चाहिए उसे ही नहीं पता हम जो दिखाते हैं वो उसे पसंद नहीं आता सेक्रेटरी इसे क्या पसंद है वो बताओ भाई यूं कहा सेक्रेटरी बापरे मैं हाथ जोडता हूँ सर मुझे इसमें मत खिचे पिछली बार भी ऐसे ही अटक गया बाबू को पसंद होगा सोचकर रिमोट कंट्रोल हिलिकाप्टर मंगवाए लेकिन बाबू को पसंद नहीं आया तो उन्होंने केक कट नहीं किया इससे आपको गुसा आया और मेरी नौकरी तक हाथ से चली गई और पियुश बाबू तो मेरे बाइक को एक महिना तक पंचर दालते ही चला गया मुझे छोड दीजे सर मैं हाथ जोडता हूँ क्या ज्यादा कर रहे हो तुम हे रखा क्यू है सला देने के लिए ही तो ना तुम जो भी उसे पसंद हो वो आइटम को मंगवाना ही होगा वरना अभी नौकरी से निकाल दूँगा कहकर गुसे से चले गया सेक्रेटरी क्या करे समझ नहीं पाया और सर खुजाने लगा एक दिन तर्बूस के लोड के साथ वो बूडा आदमी और उसके बेटे गोडाओं के पास आए वहाँ परमिश अपने बेटे को आइसक्रीम दे रहा था तो वो उसे खा रहा था उन दोनों को दूर से सेक्रेटरी गुसे से देख रहा था वो देखकर वो बूड़ा आदमी क्या हुआ सेक्रेटरी जी इतने financing में क्यो हो क्या बात है युम पूछा वो सुनकर सेक्रेटरी छोटे बच्चे की तरह रोना शुरू किया बूड़े आदमी का एक बेटा क्या सर चोटे बच्चों की तरह रो रहे हो बंद करो देखने में अजीब लग रहा है क्या हुआ बताईए यूं कहा तब सेकेटरी रोते हुए जो हुआ वो बताया दूसरा बेटा पियुश को देख कर कहते हुए वो आइडिया सब को बताया सेकेटरी आहा ये तो अच्छा एडिया है अगर तुम लोग मुझे इस दूविदा से बचा पाए तो आपके लोड का डबल रेट देने की जिम्मेदारी मेरी है यूं कहा बुड़ा आदमी आहा सच में डबल रेट में खरीदोगे तो हमारे परेशानी अब दूर हो जाएगी यूं कहा फिर सारे बेटे और बुड़ा आदमी मिलकर तर्बूस को कट करके उसमें से तर्बूस निकालकर उसे वे बड़ा असा आईस्क्रीम तयार किये फिर उसे धकेलते हुए वे जब गाउं में जा रहे थे तो सारे गाउं के लोग दंग होकर देखने लगे वे इस तरह परमीश के घर आए वहां पियूश का जनम दिन मनाते हुए सब तयार खड़े थे वो आईस्क्रीम को देकर पियूश आस्चिरे में पढ़ गया वो उसे लेकर खाने लगा वाव डाड़ी ये बहुत अच्छा है क्या ये मेरा गिफ्ट है मेरा बोधे गिफ्ट कहते हुए खुश होने लगा वो देकर परमीश चेन की सांस लिया वो आईडिया देने के लिए बुड़े आदमे को एक लाग देकर सेक्रेटरी शबाश तुमें भी प्रोमोशन दे रहा हूँ भाई तुम इसी तरह मेरे बेटे के लिए अलग अलग किसम के आईडियास देते रहो यूं कहा पियूश वहाँ आईसक्रीम खाते हुए खुब एंजॉई करने लगा वो देकर उसके पिता बहुत खुश हुए